फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग तो आज मैं आप लोगों को अपने टेरेस पर लेकर के आया हूँ और आज का मेरा ये सब्जेक्ट है कि नवंबर के महीने में अभी आप कौन कौन सी सब्जियाँ लगा सकते हैं। और क्या होता है ना कि जाड़ों की सब्जियों की शुरुआत तो अक्टूबर के महीनों से ही हो जाती है, लेकिन अभी समय है, बहुत सी सब्जियाँ ऐसी हैं जो आप नवंबर और दिसंबर के महीने में भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये नारंगी का हमारा ये पौधा है तो इसमें खूब ढेर सारी नारंगी अब होना शुरू हो गई है। और इधर देखिए एक अनार भी है। तो अभी आज मैं फलों के बारे में नहीं बताऊंगा कि जो फल मैंने लगा रखे हैं, आज मेरा सब्जेक्ट है सब्जियों के बारे में। तो ये है मेरा टेरेस गार्डन, ये एडेनियम देखिए, और इधर जो है सारे पौधे लगे हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मैंने कौन-कौन से पौधे सब्जियों के लगा रखे हैं। ये आप देख रहे हैं, ये है बैगन मेरा। बैगन के जो पौधे हैं मैंने उसको अगस्त के लास्ट, शायद अगस्त के लास्ट में मैंने लगा रखा था, और अब ये खूब अच्छी तरह से फ्रूटिंग अब दे रहे हैं। आप देख रहे हैं कि ये लंबा वाला बैगन भी है और ये गोल वाला, दोनों तरह के बैगन मैंने लगा रखे हैं। और फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं कि ये पॉलीथीन के ग्रो बैग्स में लगे हुए हैं। और फर्टिलाइज़र की मैं बात करूं तो इसमें मैं केवल गोबर का जो कंपोस्ट फर्टिलाइज़र होता है, जो कि मैंने मुझे खुद तैयार करना पड़ता है, तो बस उसी को मैं डालता हूं। और जब भी मैं गोबर का फर्टिलाइज़र तैयार करता हूं तो उसमें नीम की खली और सरसों की खली, ये दो चीज़ें मैं ज़रूर मिला देता हूं। तो बस यही है फर्टिलाइज़र जो है सबसे अच्छा काम करता है। तो ये आप देख रहे हैं, इधर देखिए, कई बार इसकी हार्वेस्टिंग भी हो चुकी है और 10-12 पौधे बैगन के मैंने लगा रखे हैं। तो अब ये बैगन के बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये मिर्च। अभी देखिए नवंबर का अभी लास्ट समय चल रहा है, तो अभी भी आप मिर्च के पौधे लगा सकते हैं। ये ढेर सारे मिर्च आपको दिख रहे हैं, इनको मैं अलग-अलग कर दूंगा, इनको मैं अलग-अलग कर दूंगा और फिर आपको दिखाता हूं कि और जो मेरे मिर्च के पौधे हैं उसमें फ्रूटिंग भी अच्छी तरह से स्टार्ट हो गई है। ये देखिए, ये मेरा एक मिर्च का पौधा है, ये काफ़ी बड़ा हो गया है और इसमें खूब ढेर सारी मिर्च गुच्छों में लग रही है। ये देखिए। और मिर्च के लिए फ्रेंड्स थोड़ा सा छाछ ज़रूर डाल देना चाहिए, क्योंकि इसको एसिडिक सॉइल की ज़रूरत होती है, तो छाछ बेहतर होता है। उसको डाइल्यूट करके और उसमें प्लांट के उस जड़ों में डाल देना चाहिए। और इसमें देखिए कुछ हल्दी के पौधे भी उगे हुए हैं। तो ये दोनों चीज़ें एक ही जो है ग्रो बैग में है, ये एक बोरा है, उसी में मैंने इसको सेट किया हुआ है। जब भी आप कोई भी सब्जी का मिट्टी तैयार करें सब्जी लगाने के लिए तो उसमें आधा भाग गोबर कम, कंपोस्ट का ज़रूर रखना चाहिए। ये देखिए, ये टमाटर है, अब इसमें फ्लावरिंग होना शुरू हो गई है। ये देखिए, ये भी मैंने ये बोरे के ग्रो बैग में लगा करके रखा हुआ है। और इधर आप देख रहे हैं पूरा ये लाइन आप देखिए, ये पूरा हल्दी है, टर्मेरिक। तो अभी इनके पौधे काफ़ी बड़े हो गए हैं और हो सकता है कि इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो। तो जब भी इसमें फ्लावरिंग होगी तो मैं आपको बताऊंगा। इधर देखिए, इधर भी हल्दी का राइजोम है और इसी में एक मिर्च का पौधा भी उगा हुआ है और इसमें भी अब फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो मिर्च का क्या होता है ना कि एक टेम्परेचर उसको चाहिए होता है कि अगर सही टेम्परेचर मिल जाए। सॉरी दोस्तों, मेरे घर के पास से ही ट्रेन गुजरती है तो थोड़ा आवाज़ डिस्टर्ब कर रही है। उधर देखिए आपको वो रेलवे का ट्रैक है, उस पर से ट्रेन गुजरती गुजर रही है, आपको दिखाई दे रहा होगा। तो एक बार चलते हैं फिर से अपने सब्जेक्ट की तरफ। और यहाँ आप एक ग्रो बैग में देख रहे हैं, इधर मैंने सेम की बेल भी लगा, लगा करके रखी हुई है। ये है सेम। तो सेम की शुरुआत बस अब उसका भी सीजन आने ही वाला है। दिसंबर के महीने से कहीं कहीं तो सेम मिलने भी लगी है। तो ये देखिए, एक टमाटर अभी मुझे लगाना है। ये आप देख रहे हैं ये कितना बड़ा हो गया है ये टमाटर का पौधा, और इसमें एक तरीके से फ्लावर भी आ गए हैं और एक डिब्बे में लगा है। बस बहुत जल्दी इसको किसी ग्रो बैग में लगा दूंगा। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि ये सेम जो है ये भी मैंने एक ग्रो बैग में लगा करके रखा हुआ है। और इसकी लतर आप देखिए, ये अब रस्सियों के सहारे दोस्तों इसको मैं आगे की तरफ इसको फैला रहा हूँ, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ने दूंगा। इसकी थ्री जी कटिंग कर दूंगा तो अच्छी तरह से इसमें फ्रूटिंग हो पाएगी। तो फर्टिलाइज़र की जहाँ तक बात, जैसा कि मैं मैंने बताया आपको कि बस गोबर का कंपोस्ट बना करके ही मैं इसमें डालता हूँ, और कोई भी वर्मी कंपोस्ट वगैरह जो है थोड़ा सा कम मिल पाते हैं, तो ये गोबर मुझे आराम से मिल जाता है। बस उसी को अच्छी तरह से सड़ा करके तीन चार महीने और उसमें नीम खली, सरसों खली आदि सब ये सारी चीज़ें मिला करके मैं तैयार कर लेता हूँ और उसी को पौधे में डालता हूँ। ठंड के महीने में आप सरसों की खली का इस्तेमाल करें। सरसों की खली पौधों की को, उसकी जड़ों को गर्म रखते हैं, उसकी तासीर गर्म होती है। इधर देखिए एक बैगन का पौधा इधर भी है और उसमें भी बस ढेर सारे बैगन आना शुरू हो गए। तो बैगन का तो अभी भी समय है, कुछ पौधे मुझे अभी भी लगाने हैं बैगन के। मैं मैंने उसको छोटे से पॉट में लगा करके रखा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अभी इसको भी लगाना है। ये बैगन का पौधा है, एक इधर बैगन का पौधा है, इसको भी एक बड़े कंटेनर में लगाना है। और इधर ये टमाटर भी है, इसको एक छोटे से प्लास्टिक के ग्लास में मैंने लगा करके रखा है। और ये चेरी टमाटर है, बस इसको भी लगाने वाला हूँ। तो ये सब लगाने का अभी भी अच्छा समय है, इसको लगाया जा सकता है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि टमाटर मैंने किस तरह से लगाया है, उसमें फ्रूटिंग अभी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए, अब इसमें हरे हरे टमाटर दिखाई दे रहे हैं। अब धीरे धीरे ये लाल हो जाएँगे। जब भी आपको टमाटर की जड़ दिखाई देने लगे तो थोड़ा सा मिट्टी इस तरह से जड़ के ऊपर दबा दें ज़रूर, क्योंकि अगर जड़ दिखाई देने लगेंगी तो पौधा जो है उस, उसमें सूखने की कंडीशन आने लगती है। तो इस तरह से दबा देना चाहिए। और टमाटर के लिए सबसे अच्छी जो फर्टिलाइज़र होती है, एक चीज़ ज़रूर डालें, ये जो छाछ होती है उसको डाइल्यूट करके टमाटर के पौधे में ज़रूर डाल देना चाहिए, ये बहुत काम करती है। और इधर भी मैंने मिर्च के पौधे लगा करके रखा हुआ है, इसमें भी अभी ये दो दिन पहले मैंने लगाया था इसको। तो नवंबर के सीज़न में ये सब्जियां बड़े आराम से आप अपने टेरेस पर, अगर आपके पास थोड़ी सी जगह है तो आप बड़े आराम से लगा सकते हैं। ये देखिए, ये ये भी एक, इसमें भी फ्रूटिंग अच्छी तरह से हो रही है। बैगन का ये भी प्लांट है, ये लंबा वाला बैगन है। तो इन सब चीज़ों को अगर आपको लगाना हो तो अगस्त सितंबर तक ज़रूर लगा देना चाहिए। यानी टमाटर है, बैगन है, जिससे कि टाइम से आपको फ्रूटिंग मिल सके। और फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ कि और मैंने क्या-क्या लगाया है। इधर देखिए, ये है मूली। मूली के बीज ऐसे होते हैं ना कि बहुत आराम से उगाते हैं। तो मूली के संबंध में आपको ये बताऊं कि अगर आपको सलाद के लिए पत्ती चाहिए, मूली का अपने घर का जो मूली का पत्ता होता है उसका सलाद बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल वगैरह नहीं होता है। तो अगर आपको पत्तियों की ही ज़रूरत है तो आप बीज को पास-पास छिड़कें, लेकिन अगर आपको मूली भी चाहिए तो थोड़ा स्पेस देना होगा, क्योंकि अगर आप स्पेस नहीं देंगे ना तो मूली की जो जड़ होती है उसमें डेवलपमेंट नहीं होगा। तो ये बात आप ध्यान रखें। पत्तियों की ज़रूरत है तो आप पास-पास इस तरह से कर सकते हैं, लगा दें, पत्तियां आपको मिलती रहेंगी, इसको काटते रहेंगे, नई-नई पत्तियां आपको मिलती रहेंगी। देखिए, उसमें भी मैंने लगा रखा है, छोटा सा है ये पॉट। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि गाजर भी मैंने लगा रखा है इसी तरह से।
ये देखिए, गाजर ये एक हफ़्ते पहले मैंने इसको लगाया था इसके बीज तो अब ये इतने बड़े बड़े हो गए हैं। तो इसको भी, इसमें भी कुछ पौधों को हटा देना पड़ेगा मुझे, क्योंकि जो कंडीशन मूली के लिए होती है, वही कंडीशन गाजर के लिए भी होती है। तो इसको जो है, इसमें से कुछ पौधे हटा करके, क्या होता है ना कि थोड़ा सा देखना पड़ता है कि मेरा जो गाजर मैंने लगाया है, वो सही तरीके से वो हो रहा है कि नहीं। तो ये गाजर लगाने का ये तरीका होता है और इसके लिए जो मिट्टी चाहिए, मूली और गाजर के लिए दोनों एक ही तरह की रेतीली मिट्टी रखें, उसमें आधा भाग गोबर कंपोस्ट ज़रूर डाल के रखें। तो इस तरह से अगर आप करेंगे और बीच बीच में थोड़ा सरसों की खली को पानी में घोल करके, नीम की खली को पानी में घोल करके अगर इसमें डालते रहेंगे तो इसमें जो है वृद्धि आराम से होती रहेगी। कोई भी केमिकल, यूरिया या इस तरह के डीएपी वगैरह इसमें मत डालिए, कोई भी डालने की ज़रूरत नहीं है। बस जो चीज़ें मैंने आपको बताया है दोस्तों, बस उन्हीं चीज़ों का आप प्रयोग करिए। ये आप देख रहे हैं, ये बीन्स है, राजमा। तो राजमा को मैंने अभी तो इस इस ग्रो बैग में लगा करके रखा है, लेकिन इसको अभी बड़े ग्रो किसी ग्रो बैग या कंटेनर में ट्रांस ट्रांसफ़र कर दूँगा। तो ये राजमा भी है। राजमा भी बोने का सही समय यही है, अक्टूबर November में राजमा जो है लगा दिया जाता है और ये बड़े आराम से उगता है। और इसमें जो फली होती है, आप उसकी कच्ची फली की ही सब्जी बना करके खा सकते हैं और बहुत टेस्टी होती है। अब आइए चलते हैं, आपको दिखाता हूँ कि पालक भी मैंने लगा करके रखा है। तो मेरे पालक अब कितने बड़े बड़े हो गए हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरे हरे हरे पालक हैं, पूरी तरह से Organic हैं। इनकी तो एक एक दो पत्ती डेली सुबह सुबह खा लेने पर आयरन की कमी पूरी हो जाती है। और इसको लगाया भी मैंने इसी कारण से है कि थोड़ा सा इसका जो है जूस वगैरह बना करके पिया जा सके। तो आप देख रहे हैं कि इसमें खूब अच्छी तरह से ये ये लगभग एक हफ्ते का मतलब एक हफ्ते में इसका टाइमिंग हुआ है, एक हफ्ते हो गए सात दिन का। तो अभी इसमें वृद्धि हो रही है। क्या होता है ना कि जो मार्केट के सब्जियों वाले हैं तो वो उनकी जो सब्जियां होती हैं वो केमिकल वाली होती हैं, तो उनमें तेज़ी से ग्रोथ होती है। लेकिन क्योंकि हम लोग केमिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसलिए थोड़ा सा ग्रोथ धीरे धीरे होती है। तो इस बात को समझ लेना चाहिए, केमिकल डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये रहा पालक, और पालक अभी कल ही मैंने और लगाया है। ये देख रहे हैं, ये कंटेनर है, इसी में मैंने पालक लगाया है। पालक के लिए बहुत ज़्यादा ऊंचाई की ज़रूरत नहीं होती। आप देखिए ये इतना ऊंचा है और ये इसमें पालक लगभग इतने बड़े बड़े हो जाएंगे, क्योंकि पहले भी मैंने इसमें कई बार पालक लगा करके रखा है। तो पालक लगाने के लिए आपको छिछला पाट की ज़रूरत होती है और मूली और गाजर लगाने के लिए गहराई वाले पॉट की ज़रूरत होती है।
अभी देखिए दोस्तों, अभी भी भिंडी हो रही है, जो भिंडी मैंने बरसात के सीज़न में लगाया था। तो लगभग हर दूसरे तीसरे दिन पंद्रह सोलह ये भिंडी के जो है फ्रूट्स हमको मिल जाते हैं। तो अभी मैं इसको चलने दे रहा हूँ, क्योंकि जब जब तक फ्रूटिंग इसमें होती रहेगी तब तक इसको चलने दूँगा, और जब फ्रूटिंग बंद हो जाएगी तो इसको इसको दूसरे इसका जो मिट्टी है वो हटा दूँगा, उसमें नया पौधा लगाऊँगा। तो इसमें देखिए छोटे-छोटे आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये देखिए, इसको मैंने बीज बनाने के लिए रख छोड़ा है, ये कड़ा हो गया है। इधर भी आप देख रहे हैं, ये भी कड़े हो गए हैं, तो इनको बीज बनाने के लिए मैंने रख छोड़ा है। ये दोस्तों, अपने घर के, अपने गार्डन के जो सब्जियां होती हैं उनको तो देखने में भी बड़ा सुकून लगता है। तो आज मैं इसको हार्वेस्ट करूंगा, इसको हार्वेस्ट करके आपको दिखाता हूं, क्योंकि अब ये इतने बड़े-बड़े हो गए हैं, इनको एक बार हार्वेस्ट कर लूंगा और थोड़ा सा ऊपर से पिंच कर दूंगा, तो इसमें नए-नए फ्रूट्स, नए-नए फ्लावरिंग फिर से आना शुरू हो जाएंगे। ये देखिए, ये कोहड़े का पौधा मैंने लगा करके रखा है और इसको बड़े, जब थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो एक बड़े ग्रो बैग में इसको ट्रांसफ़र कर दूंगा। चलिए कुछ बैगन को हार्वेस्ट कर लेते हैं। ये गोल वाला बैगन, इसको भी फुली Organic ये सारी सब्जियां होती हैं और इनका टेस्ट भी मार्केट की सब्जियों से कुछ अलग ही होता है। तो थोड़ी सी जगह हो, आप इसको लगाएं और gardening को एंजॉय करें। जो दोस्तों कुछ विशेष पैसे की ज़रूरत नहीं होती है gardening करने में, अगर शौक है तो। बैगन को जब भी आप एक बार हार्वेस्ट करें तो थोड़ी सी ऊपर से पिंचिंग ज़रूर करनी चाहिए। ये देखिए, ये कितने स्वस्थ बैगन हैं, बिल्कुल हल्के हैं, कोई वेट ही नहीं है इसका। तो चोखा वगैरह बनाने में अच्छा रहेगा ये। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, बैगन लगाना बहुत आसान है और इसको आप ज़रूर लगाएं अपने गार्डन में। अपने घर का बैगन, इसका टेस्ट ही अलग होता है। आज ढेर सारी बैगन की हार्वेस्टिंग हो जाएगी।
फ्रेंड्स, आप भी अपने टेरेस पर इसी तरह के ग्रो बैग्स में, ये देखिए, ये जो ऑनलाइन सामान वगैरह आते हैं उन्हीं में ये बैगन लगे हुए हैं। इसके लिए कोई एक्स्ट्रा ग्रो बैग खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। तो इस तरह से लगा करके आप Organic सब्जियों को एंजॉय कर सकते हैं और थोड़ा इससे एक्सरसाइज वगैरह भी हो जाती है और बहुत अच्छा भी लगता है, मानसिक शांति मिलती है। तो ये रहा मेरा आज का सब्जेक्ट कि नवंबर में मैंने अपने टेरेस पर क्या-क्या लगा करके रखा है उसको मैंने दिखाया है। और आगे भी इसी तरह से जो भी प्लांट्स वगैरह मैं लगाऊंगा, जो सब्जियां नई-नई लगाऊंगा, मैं आपको दिखाता रहूंगा और उनके संबंध में सारी बातें मैं बताता रहूंगा। तो फ्रेंड्स।